हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल के ऊपर। आज 18 दिसंबर है, संडे का दिन है और ये नई अपडेट बिल्कुल आई है। जो लोग इनके बारे में नहीं जानते ये वीडियो उनके लिए है, जो लोग future group के अंदर जो कि फंसे हुए हैं उनके लिए ये खबर है। और लोग जो लोग जानते हैं वो भी इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि मैं आसान भाषा में आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि क्या चीज़ है और क्या जो है अपडेट है। खुशखबरी हो सकती है जो लोग इसके अंदर होल्डिंग रखते हैं, फंसे हुए हैं। और सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जो इनकी डेडलाइन थी future group की, future retail और future group की पूरे की बिडिंग की, तो वो है डेडलाइन, वो एक्सटेंड हुई है, लेकिन बिल्कुल नज़दीक में ही। अगर आप देखें तो यहाँ पर ये बिल्कुल नई अपडेट है 16 दिसंबर की। और इंसॉल्वेंसी रिसोल्यूशन मतलब कि ये देनदारी या बैंक्रप्सी की जो टाइमलाइन है, जो डेडलाइन है, वो 15 जनवरी एक्सटेंड की है। मतलब कि ये पहले 15 दिसंबर थी, यहाँ पर मैं दिखा दूँ, 15 दिसंबर को एक डेडलाइन थी, तब तक जो है जैसे जितनी भी बिडिंग थी वो आ जानी चाहिए थी। हालांकि बिडिंग आज आ गई है, लेकिन ये इसका जो कुछ आ, मामला जो है वो अटका हुआ है, इसलिए जो 15 जनवरी जो कि बहुत ही नज़दीक है। तो आगे यहाँ पर बताया जा रहा है कि जैसे कि मैंने बताया कि ये पहले की डेडलाइन 15 दिसंबर थी, यहाँ पर आप अच्छे से देख सकते हैं। और हालांकि जो पोटेंशियल बिडर्स है future retail के, वो 20 नवंबर को ही इसकी जो बिडिंग है वो आ गई थी, उसने सबमिट कर दी थी। और इसके अंदर देखें तो कौन कौन से प्लेयर्स हैं, कैसे फ़ायदा हो सकता है, तो वो ज़रूर देखिए, वीडियो को स्किप मत कीजिए, बहुत कुछ जानकारी इसके अंदर है, आसान भाषा में मैं समझाऊंगा। यहाँ पर देखें तो ड्यू टू डिजीशन डिलिजेंस, तो फर्दर मोर द वेरिफिकेशन, जो कि इनके जो लेनदार है जो क्लेम करते हैं कि हमारा 100 करोड़ रुपया लेना है, 200 करोड़ रुपया लेना है, उनका जो फर्दर जो वेरिफिकेशन है वो अभी बाकी है। इसी वजह से जो है ये तारीख जो है वो एक्सटेंड की गई है, लेकिन ज़्यादा एक्सटेंड नहीं की गई है, एक ही महीना बाकी है अभी। और यहाँ पर आगे बताया जा रहा है कि ये ईमेल के ज़रिए सारे शेयर होल्डर्स को, मतलब कि प्रोफेशनल जो कि है उसको और पब्लिकेशन के ज़रिए, सॉरी पब्लिकेशन सबको जो है रिपोर्ट दी गई है। और ये जो सेकंड एक्सटेंशन सेल प्रोसेस है वो अक्टूबर के अंदर भी हुई थी। और इसके बाद अगर यहाँ पर देखें तो बताया जा रहा है कि रिलायंस और अदानी का जो जॉइंट वेंचर, जेवी का मतलब होता है जॉइंट वेंचर है, वो अभी रेस में है। तो Reliance retail ventures, April Moon retail joint venture between Adani group and Flamingo group, तो वो है वो यहाँ पर बताया जा रहा है कि सिलेक्टेड पोटेंशियल वो जो है सबसे आगे है अभी पोटेंशियल बिडर्स के अंदर। और उसके अलावा इसके अंदर देखें तो कई और भी कंपनियां हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं Boveda enterprise, Capri global holdings, ये सारी की सारी एफ आई एस कंपनियाँ हैं। तो ये आप उसका भी देख सकते हैं कि ये भी बिडिंग प्रोसेस के अंदर टोटल जो है तकरीबन तकरीबन 13 के आसपास है बिडर्स। और रिलायंस ने यहाँ पर इससे पहले अगर मैं देखूँ तो तीन सौ चालीस बिलियन डॉलर्स, सॉरी तीन सौ चालीस करोड़ डॉलर्स, मतलब कि 27 से अट्ठाईस हज़ार करोड़ का जो है ऑफर पहले ही दे दी थी, लेकिन उसके बाद अमेज़न का केस हुआ और वो सब हुआ। तो इसका अभी जो करंट डेट है future retail का वो 21,500 करोड़ है, उनमें से 19,500 करोड़ के आसपास का जो है वो ऑलरेडी वेरीफाइड हो चुका है। बाकी के अगर यहाँ पर देखें तो ये 1900 करोड़ के आसपास का जो डेट है वो अभी रिजेक्ट हो गए हैं।
तो ठीक से समझिए, कई लोग होते हैं कि कहते हैं कि हमारा सौ करोड़ रुपए लेना बाकी है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि ये सही हो। तो ऐसे क्लेम कई क्लेम से तकरीबन दो हज़ार करोड़ के जो कि रिजेक्ट हो गए हैं और हालांकि अभी 200 करोड़ का जो क्लेम है वो अभी वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस है। तो अभी इसकी जो कुल देनदारी है वो साढ़े उन्नीस करोड़ की, साढ़े उन्नीस सौ करोड़ के आसपास की यहाँ पर बताई जा रही है उस हिसाब से, जो कि 2000 करोड़ के आसपास का रिजेक्ट हो गया है। और इसके अंदर देखें तो आगे बताया जा रहा है कि ये वही चीज़ है जो कि सेम यहाँ पर बताई जा रही थी। और यहाँ पर आगे यहाँ पर बताया जा रहा है कि future retail के पास 302 स्टोर है, उसमें से 30 तो बड़े ही बड़े लार्ज है और दो सौ बहत्तर है वो स्मॉल फॉर्मेट में है। तो यहाँ पर फ्यूचर ये चीज़ आपको समझना पड़ेगा कि future retail का इसके पास जो एसेट है उनकी कोई ना कोई तो कीमत ज़रूर है। ये देनदारी पे है, बैंक के ऊपर है, क्योंकि इसके ऊपर जो है डेप्ट जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। और लेकिन अगर अदानी और यहाँ पर एक और खबरें है, या आप देख सकते हैं कि Nishit Vora quits Future Group India. Nishit Vora जो कि इसके इसने जो है क्विट कर दिया है future group के अंदर, ये अभी अभी की खबर है। और यहाँ पर दिखाया गया है कि निशित वोरा ने ये अभी अभी जो है बताया गया है कि अपने लिंक्ड अकाउंट के ज़रिए ये इन्फॉर्मेशन दी है पब्लिक को। अब आप ध्यान से सुनिए और जो लोग जिनको नहीं पता उनको मैं जल्दी से समझा दूं कि ये पूरा मामला है क्या। 2019 में अमेज़न ने 1430 करोड़ में फ्यूचर कूपन जो है वो खरीदे थे और उनचालीस सॉरी फोर्टी नाइन परसेंट जो हिस्सेदारी फ्यूचर कूपन के अंदर खरीदी थी। और इसके ज़रिए अमेज़न है वो इनडायरेक्ट रूप से जो है रिलायंस future retail की साढ़े तीन परसेंट की हिस्सेदारी उसको मिल गई। और उसके बाद जो है रिलायंस की एंट्री हुई। फिर 2020 में future retail ने चौबीस सौ सात, चौबीस हज़ार सात सौ करोड़, तब डॉलर की कीमत कम थी इसलिए ये चौबीस हज़ार सात सौ करोड़ बताया जा रहा है। रिलायंस ने 340 करोड़ डॉलर की एक ऑफर दी थी, जिसका अभी अगर देखें उसका भाव तो सत्ताईस से अट्ठाईस हज़ार करोड़ उसकी प्राइस मापी जाती है, क्योंकि डॉलर का प्राइस जो है बढ़ गए हैं। तब से डॉलर तकरीबन सेवेंटी फाइव डॉलर्स था, अब जो है एटी टू के आसपास है। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो आसान भाषा में अगर मैं बताऊँ तो फिर पहले तो अमेज़न को पंद्रह सौ करोड़ के आसपास की जो है फिफ्टी परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी बेची, और उसके बाद देखें तो ये रिलायंस को चौबीस हज़ार सात सौ करोड़ में जैसे ही इसने बताया कि हम अपना रिटेल कारोबार रिलायंस रिटेल को बेचेंगे, तब से अमेज़न और रिलायंस के बीच में, future group के बीच में एक केस शुरू हुआ है। ये 2021 का मैंने पिछले वीडियो में बताया था, जिन जो लोग ये बारे में नहीं जानते, मैं ये वीडियो उनके लिए है ये जानकारी। तो 2021 में इनका जो टोटल डेट थे वो आप देख सकते हैं कि बीस हज़ार सात सौ करोड़ के आसपास था, वो हमने पिछले बार अभी भी देखा। और जैसे कि ये मैंने बताया था, ये 3.4 बिलियन यानी कि 340 करोड़ के आसपास की रिलायंस ने जो है बिडिंग की थी, ऑफर दी थी इसको खरीदने की। और ये एक एक झलक है, यहाँ पर मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि यहाँ पर आप ध्यान दे दिया कीजिए, सॉरी यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये इसका मार्केट कैप इसकी सातों ग्रुप की कंपनी को, future retail, future enterprise, future consumer, future lifestyle, future supply, future market network, और ये सारी की सारी कंपनियां अगर मैं देखूं तो इसका जोड़ अगर मैं ऐड करूं तो 900 करोड़ के आसपास या फिर 1000 करोड़ से नीचे है अब अभी इसका मार्केट प्राइस।
तो अगर मतलब कि जो भी कंपनी रिलायंस या फिर अमेजोन या फिर अदानी, कोई भी कंपनी इसको बाय करे या फिर ये केस जल्दी से जल्दी सॉल्व हो, यही सबसे बड़ी खुशखबरी होगी इसके शेयर होल्डर के लिए, क्योंकि अभी इसका मार्केट कैप सिर्फ 900 करोड़ है और डेफिनेटली अगर कोई भी इसको खरीदेगा या फिर एक्विजिशन करेगा और केस किसी भी कंपनी की तरफ जाएगा तो ये 900 करोड़ से तो ज़्यादा ही होगा। इसका करंट डेप्ट जैसे कि हमने देखा कि बताया जा रहा है कि सिर्फ और सिर्फ इक्कीस हज़ार पाँच सौ करोड़ अभी आंका जा रहा है, लेकिन अगर देखें तो उससे बीस इक्कीस हज़ार पाँच सौ करोड़ और उसमें से भी दो हज़ार करोड़ का जो है क्लेम तो है वो डिस्क्वालीफाई हो गया है, वो जो है क्लेम झूठे थे ऐसा साबित हो गया है। तो उन्नीस हज़ार पाँच सौ करोड़ के आसपास की देनदारी है। अब इसके अंदर अगर कोई बाय करता है तो इसको प्रीमियम पर ही बाय करेगा और इसके जो एसेट्स हैं वो काफ़ी दमदार है। जिस भी कंपनी के फेवर में केस जाएगा, चाहे अमेजोन हो चाहे रिलायंस हो, उसको फ़ायदा होगा और उसके अंदर एक्विजिशन करेंगे या फिर कुछ भी करेंगे। तो आगे मैं ये कुछ चीज़ें आपको बताना देना चाहता हूँ। ये फ्यूचर एंटरप्राइज का शेयर होल्डिंग पैटर्न है। रिटेलर को कैसे फंसाया जाता है मैंने पिछले वीडियो में बताया था, जो लोग नहीं जानते वो उनके लिए ये वीडियो है, ये जानकारी है। ये 2021 की सप्ताह सितंबर क्वार्टर की शेयर होल्डिंग पैटर्न है। इसके अंदर देखें तो ये रिटेल इन्वेस्टर का एक दो लाख से नीचे का जो है तो वो चौबीस परसेंट उसकी हिस्सेदारी थी। और जैसे ही 2022 का अगर सितंबर महीना आया, देखिए इसके इस क्वार्टर की अगर इसके देखें तो वो हिस्सेदारी बढ़कर कितनी हो गई, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हो गई छत्तीस परसेंट। तो इस तरह से रिटेल इन्वेस्टर फंसते हैं। और जानकारी आपको कैसी लगी ये मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों इसको लाइक तो ज़रूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अदर वीडियोस भी ज़रूर देखिए, शॉर्ट और लॉन्ग्स, आपको उसके अंदर भी कुछ यूज़फुल जानकारी मिल सकती है। और ये future retail की भी दो हज़ार सितंबर दो हज़ार इक्कीस की अगर देखें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न है, इसके अंदर भी देखें तो ये सैंतीस परसेंट के आसपास तब रिटेल इन्वेस्टर इसके अंदर फंसे हुए थे। लेकिन जैसे ही ये 2000 मार्च 2022 अभी सितंबर तक की तो जो शेयर होल्डिंग पैटर्न इसकी आई भी नहीं है, तो तब तक इसके अंदर देखें तो तकरीबन तकरीबन उनचालीस परसेंट, यहाँ पर कहाँ लिखा है, जी हाँ यहाँ पर है, आ, ये है उनचालीस परसेंट, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। और अभी सितंबर क्वार्टर की तो इसकी जो शेयर होल्डिंग पैटर्न आई भी नहीं है, उससे कहीं ज़्यादा रिटेल इन्वेस्टर वहाँ पर फंसे फंस गए होंगे। तो उस तरीके से ऑपरेटर्स होते हैं और ये, ये सब इसको फंसाते हैं रिटेल इन्वेस्टर्स को। तो आज के वीडियो में मैंने ये जो जितनी भी बातें थी आपको बताई, और आप अगर कुछ भी अगर समझ में नहीं आया या फिर कुछ सवाल पूछना चाहते हैं मुझे नीचे पूछ सकते हैं। और एक चीज़ और फ्रेंड्स, ये जो शेयर है फ्यूचर रिटेल्स का ग्रुप, इसके अंदर मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है। मैं बाय करने के लिए भी नहीं बोल रहा हूँ, सेल करने के लिए भी नहीं बोल रहा हूँ। और मतलब कि आप बाय कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, सेल नहीं कर सकते हैं, ये डिपेंड आपके ऊपर है। इसके अंदर आपको फ़ायदा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। जो लोग इसके अंदर होल्डिंग रखते हैं उनको शायद इसके अंदर फ़ायदा हो, ताकि क्योंकि अगर मैं जो मुझे लग रहा है कि केस जैसे ही ये केस जो है वो सॉल्व होगा जितनी जल्दी उतना जल्दी इसके, इसके इन्वेस्टर को फ़ायदा होगा। अभी इसने पंद्रह जनवरी की तारीख जो है एक्सटेंड की है, मुझे नहीं लगता कि इससे ज़्यादा आगे और ज़्यादा ये अपनी तारीख एक्सटेंड कर करेंगे, क्योंकि ये बहुत जो है ये पंद्रह दिसंबर थी वो डेडलाइन थी, उसको पार करके अब पंद्रह जनवरी है और तब तक इसका फैसला आ जाना चाहिए। तो मेरी तरफ से अगेन मैं कहता हूँ कोई भी बाई या सेल की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाए हैं। जो भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करे, उसके बाद ही कोई अकॉर्डिंगली डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले।
और आज के वीडियो में इतना ही। Thank you.